जैसा कि हम जानते हैं कि इस बार का men's one day world cup Bharat की धरती पर होने वाला है। ऐसे में भारतीय प्रशंसकों की अपनी टीम से जीत की ढेर सारी उम्मीदें लगी हैं और उनको ये उम्मीद है कि भारत इस बार का वर्ल्ड कप जीतेगी और भी होना चाहिए। पिछली बार जब भारत में वर्ल्ड कप आयोजन हुआ था तो उसमें भारत ने जीत दर्ज करने में कामयाबी दर्ज की थी, मगर इस बार होने वाले वर्ल्ड कप में कुछ उथल पुथल मचने की संभावना है। ऐसे में हो सकता है कि भारत इस बार का वर्ल्ड कप ना भी जीते। ये हमारी प्रतिक्रिया नहीं है, बल्कि विशेषज्ञों की राय है। तो क्या है वर्ल्ड कप से जुड़ा विशेषज्ञों का ये राय जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। गौरतलब है कि एक बार फिर से 2011 के तरह ही इस बार भी वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में होने वाला है और टीमों की बात की जाए तो टीमें भी कुछ उसी तरह की होने वाली हैं, जैसे में फैंस को नतीजा भी कुछ इस तरीके का रहने की उम्मीद लग रही है। ऐसे में उनकी उम्मीदों पर पानी फेरते हुए विशेषज्ञों ने कुछ ऐसा कह दिया जिसे जान उनको भी बुरा लग सकता है। ऐसे में आपको बता दें कि विशेषज्ञों का मानना है कि भारत को इस बार के वर्ल्ड कप में इस टीम के द्वारा संचालित चलित किया जा सकता है और उनको हराकर ये टीम वर्ल्ड कप विजेता बन सकती है। ऐसे में आपको बता दें कि विशेषज्ञों के हिसाब से भारत को पटखनी देने वाली टीम कोई और नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया होने वाली है और वही इस बार का वर्ल्ड कप भी जीत सकती है। ऐसे में आपको बता दें कि इसके पीछे उनका मानना है कि ऑस्ट्रेलिया इस बार जिस फॉर्म से लगातार खेलती आ रही है उसे देख कहना गलत नहीं होगा, ऑस्ट्रेलिया की इस बार वर्ल्ड कप जीत सकती है। ऐसे में आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा है कि ऑस्ट्रेलिया चार साल कुछ भी करे मगर वर्ल्ड कप के साल वो अचानक से फॉर्म में आ जाती है और जीतने में भी कामयाब हो जाती है। वहीं विशेषज्ञों की माने तो इस लिस्ट में दूसरा नाम न्यूजीलैंड का भी है। आपको बता दें कि विशेषज्ञों के द्वारा यह भी कहा गया है कि ऑस्ट्रेलिया के बाद अगर कोई टीम वर्ल्ड कप जीतने की सबसे बड़ी हकदार है तो वो कोई और नहीं बल्कि न्यूजीलैंड है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से न्यूजीलैंड ने पिछली बार हुए वर्ल्ड कप के फाइनल तक पहुंचने में कामयाबी दर्ज की थी, उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि इस बार भी न्यूजीलैंड वर्ल्ड कप के फाइनल तक पहुंचने में सफल हो जाएगी और अगर ऐसा होता है तो न्यूजीलैंड इस बार के वर्ल्ड कप को जीतने में कामयाब जरूर रहेगी। ऐसे में देखना दिलचस्प होने वाला है कि न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया किस तरीके से भारत को उनके घर पर ही परास्त करने वाली है और वर्ल्ड कप जीतने में कामयाब हो पाती है। ऐसे में देखना यह दिलचस्प होने वाला है कि क्या rohit sharma की भारतीय टीम वही करिश्मा दोहराने में कामयाब हो पाती है या नहीं, जो करिश्मा धोनी की भारतीय टीम ने 2011 में करने में कामयाबी दर्ज की थी। ऐसे में देखना यह भी दिलचस्प होने वाला है कि किस तरह से भारत इस बार का वर्ल्ड कप जीत पाती है और अगर नहीं जीत पाती तो कौन सी वो टीम होगी जो इनका विजय रथ रोकने में कामयाब हो पाती है। ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड इस बार का वर्ल्ड कप में भारतीय और वर्ल्ड कप की ट्रॉफी के बीच आ पाने में कामयाब हो पाएगी? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।